टैक्स से जुड़ी परेशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरण तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
सरकार ने गेहूं के निर्यात पर रोक लगा दी है। सरकार के गेहूं निर्यात पर रोक लगाने से व्यापारियों और किसानों में काफी निराशा है। उनका कहना है कि पहले तो सरकार खुद प्रोत्साहित करती है और जब व्यापारियों ने किसानों से महंगे दामों पर गेहूं की खरीद कर ली, तब सरकार ने गेहूं का निर्यात अचानक से बिना किसी नोटिस के बंद कर दिया। दरअसल सरकार ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि इस बार गेहूं का उत्पादन पिछले वर्ष के मुकाबले कम रह सकता है। इस वर्ष गेहूं का उत्पादन पिछले वर्ष के मुकाबले कम ही बताया जा रहा है। जून में समाप्त होने वाले फसल सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत का गेहूं उत्पादन करीब एक हज़ार चौंसठ दशमलव एक लाख टन रहने की संभावना है। ये पिछले साल के उत्पादन की तुलना में अड़तीस लाख टन कम है और ग्यारह सौ तेरह दशमलव दो लाख टन उत्पादन के पहले अनुमान की तुलना में चार दशमलव तीन नौ प्रतिशत कम। आपको बता दें कि गेहूं उत्पादन करने वाले राज्यों में गर्म हवाओं से फसल प्रभावित हुई, जिससे उत्पादन कम रहने का अनुमान लगाया गया है। वहीं खाद्यान्न उत्पादन को लेकर जारी तीसरे अग्रिम अनुमान के मुताबिक देश में कुल मिलाकर अनाज उत्पादन तीन हजार एक सौ पैंतालीस दशमलव एक लाख टन रहने की संभावना है, जो पिछले साल हुए इकतीस सौ सात दशमलव चार लाख टन उत्पादन की तुलना में ज्यादा है। इसी को देखते हुए किसानों ने अब अपने गेहूं को स्टॉक करने की सोची है। किसानों का कहना है कि रूस यूक्रेन के बीच युद्ध के चलते ब्लैक सी पर शिपमेंट फंसे हुए हैं, जिससे पूरे विश्व में गेहूं की supply बाधित हुई है। दूसरा, भारत में इस बार गेहूं का उत्पादन पिछले वर्ष के मुकाबले कम ही रहेगा और अगर ऐसे में हम किसान गेहूं का स्टॉक करेंगे तो मंडियों में गेहूं की आवकें कम होंगी और धीरे-धीरे कीमतें फिर बढ़नी शुरू हो जाएंगी। यही कारण है कि निर्यात रुकने के बाद भी किसान मंडियों में अपने गेहूं की बिकवाली नहीं कर रहे हैं। गेहूं मंडियों पर सन्नाटा पसरा हुआ है। वहीं व्यापारियों में सरकार द्वारा गेहूं के निर्यात पर बैन लगाने से डर है। बाजारों में ये बातें चल भी चल रही हैं कि सरकार अब गेहूं निर्यात पर बैन लगाने के बाद गेहूं पर स्टॉक लिमिट लागू कर सकती है। ऐसी चर्चाएं हैं कि सरकार ऐसा इसलिए करेगी जिससे कोई भी गेहूं को जरूरत से ज्यादा स्टॉक ना कर सके और मार्केट में इसकी supply बराबर बनी रहे। लेकिन अभी तक सरकार की तरफ से ऐसी कोई ऑफिशियल जानकारी सामने नहीं आई है। अभी बाजारों में सिर्फ ऐसी बातें ही चल रही हैं।
Report, Market Times T V.
ग्राहक की खुशी से आपकी दुकान पर ग्राहक को लाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।